Thane dehshat media network में आप लोगों का स्वागत है। दर्शकों, मुंब्रा के अंदर आए दिन नशे के ऊपर गुंडागर्दी, मारपीट और दुनिया भर की समस्याओं को लेकर थाने जोन नंबर 1 के Dcp ganesh Gawde, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा, सुनिए उन्हीं की जबानी।
बहुत अच्छा हुआ आपसे सुझाव लिए, आपके जो कुछ इश्यूज है वो आपने बताया, उसकी वजह से अच्छी तरह से आपकी भावनाएं, मुझे तो थोड़ी देर के लिए ऐसा लग रहा था कि हमारी जो भावनाएं हैं वो भावनाएं आप लोग हमें बता रहे थे, हमने जो आपको बताना चाहिए था वो एक्चुअली आपने ही हमें बताया। हम भी आप जो चाहते हैं, कॉमन आदमी जो चाहता है वही पुलिस वाले चाहते हैं। हमें भी लगता है शांति रहनी चाहिए, अमन रहना चाहिए, सभी जगह पे अच्छे से रूल्स फॉलो होने चाहिए, सभी जगह पे तो जो कानून का राज है वो चलते रहना चाहिए। लेकिन वो एक होता नहीं है, ये होता नहीं तो ये क्यों नहीं होता ये आप सबको मालूम है। ये कंट्रोल करने के लिए ये कहा जाता है कि जो आम आदमी है वो बिना यूनिफॉर्म वाला पुलिस है और पुलिस वाला ये यूनिफॉर्म पहना हुआ आम आदमी है। आप अगर अच्छे से जो अधिकार भी सीआरपीसी ने दिए हैं पुलिस को, वैसे अधिकार कॉमन मैन को भी दिए हैं। आपको मालूम होगा कि सीआरपीसी में प्रोविजन है, जैसे पुलिस वाले अरेस्ट कर सकते हैं वैसे सीरियस ऑफेंस में अरेस्ट करने की पावर कॉमन आदमी को भी है, आम आदमी को भी है। वो सिर्फ अरेस्ट करके उसका काम है, जो पास का पुलिस स्टेशन होगा वहां पे उसको सरेंडर कर देना है। तो बहुत से काम ऐसे है कि पुलिस की संख्या, आपने तो बोला कि 10 लाख की आबादी के लिए 400-500 लोग होंगे। कितने लोग आए तुमच्याकडे? 130 लोगों में हमारे सीनियर पे है ये पूरा मुंब्रा, मुंब्रा यानी सिर्फ मुंब्रा नहीं है, ये एरिया तो है, इसके साथ दीवा भी है और उसमें लॉ एंड ऑर्डर है, क्राइम है, कोर्ट का काम है, समन्स वारंट है, बाहर के अलग अलग कमीशन है, वहां पे जाना है, बहुत सारे काम है कि वो काम में करने के लिए वो हमारे पास ये कम है, नंबर कम है, लेकिन हमारे पास सबसे अच्छा जो है कानून हमारे पास है, कानून ने दिए हुए अधिकार हमारे पास है, इसलिए उसका अच्छे से प्रयोग किया तो हर एक आदमी ने गलती की तो हर एक आदमी के ऊपर कार्रवाई कर कर उनको शांत करने से काम नहीं बनेगा। लेकिन एक ही आदमी के ऊपर सख्त कार्रवाई की, इतनी सख्त कि बाकी 1000 लोगों में वो मैसेज जाना चाहिए कि वो जाए, मैसेज जाएगा तो कोई भी गलत काम करने से डरेगा। इसकी कोशिश इसके आगे हम सबसे, हम पुलिस की तरफ से हम आगे भी करते रहेंगे। अभी भी कुछ कार्रवाइयाँ चालू है, लेकिन फिर भी अभी हमने प्रायोरिटी पे लिया है कि ड्रग्स के बारे में हम अभी एक्शन मोड में आकर इसके आगे यहाँ पे काम होगा। क्योंकि मुंब्रा के हमने जो एनालिसिस की है तो एनालिसिस में यही देखा गया कि यहाँ पे जो हर्ट के ऑफेंसेस है, मारामारी, कोई अटेम्प्ट टू मर्डर के ऑफेंसेस है, मर्डर के ऑफेंसेस है, झगड़े हैं, रायट्स है, इसमें हर एक इसमें कहीं ना कहीं तो नशा किए हुए आरोपियों के वजह से ये गुने हुए हैं। ये हम जब चेक किया तो उसमें ध्यान में आया कि नशा ये इसका रूट कॉज है। यहाँ पे श्रीलंका में शायद 4 महीने हुए होंगे मर्डर हुआ था। मर्डर भी रात के टाइम में मर्डर हुआ था। जिसका मर्डर हुआ शायद वो भी नशे में था, जो लोगों ने मर्डर किया वो भी नशे में थे। इतने गंदे तरीके से मारा था, कुछ कारण भी इतना बड़ा नहीं था, फिर भी मर्डर हुआ था। तो उस बार भी हमने सोचा था कि ये कार्रवाई शुरू करनी है, लेकिन अभी तो अच्छा ये हुआ है कि अभी नशा मुक्ति अभियान भी शुरू है। इसके आगे हम एक अच्छा सा प्लान ऑफ एक्शन बनाएंगे। ये प्लान ऑफ एक्शन में आपकी तरफ से हमें सबसे ज़्यादा सहयोग लगेगा। मुंब्रा के और टाइगर के बाजू में वहाँ के जो ड्रग पेडलर्स है, इसके पहले जिनके ऊपर कंजम्पशन के केसेस है, क्योंकि ये ड्रग सिर्फ बेचना गुनाह है ऐसा नहीं, उसका साथ रखना, उसका ट्रांसपोर्टेशन करना, वो कंज्यूम करना, खुद ने वो नशा करना, वो भी गुनाह है। तो ऐसे भी है, उनकी हमने लिस्ट बनाई है। वो आरोपी अगर फिर से गुनाह करेंगे तो उनके ऊपर स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट कार्रवाई होगी। उनको अगर 107, 110 की चैप्टर केस की कार्रवाई करनी है, यहाँ बैठे वाले शिंदे साहब वो कार्रवाई करेंगे, ACP साहब। उनको तड़ीपार करने वाला होगा तो तड़ीपार के पावर्स मेरे पास है, मैं तड़ीपार कर दूंगा। उससे भी ज्यादा ऑफेंसेस होते हैं तो MPDA जैसे बहुत स्ट्रिक्ट कार्रवाई है कि उसमें 1 साल तक वो केस चलाने की कोई जरूरी नहीं उसमें, कि बाकी केस कोर्ट में चलते हैं, लेकिन ये सिर्फ हमारे रिपोर्ट गए तो सीपी साहब को अधिकार है, MPDA में 1 साल तक उसको जेल में बंद रख सकते हैं, उसको बेल भी नहीं और बाहर भी नहीं आ सकता वो। तो ये स्ट्रिंजेंट एक्शन, चैप्टर केसेस, तड़ीपारी और MPDA, ये स्ट्रिंजेंट एक्शन हम इनके ऊपर करने वाले, लिस्ट हमारे पास तैयार है। मैं यहाँ सभी जो ड्रग पेडलर्स है उनको चेतावनी देना चाहता हूँ, आप सुधर जाइए। ये अब तक जो हुआ होगा वो पीछे रखिए, लेकिन आज से ये बंद करिए। अगर कोई भी करता है तो बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन हमारी तरफ से होगा।
तो दर्शकों, ये थी thane dehshat media network की खास रिपोर्ट। आवाज आपकी, खबर हमारी। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। हमारे न्यूज चैनल्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और घंटी का बटन प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो और अपडेट्स की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।